आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आपने इस प्रकार के टॉप को ज़रूर देखा होगा, क्योंकि ये टॉप है वो आपके घर पर जो भी इलेक्ट्रिसिटी से जो भी उपकरण चलते हैं उनमें ये लगा होता है। जैसे फ्रिज हुआ, कूलर हुआ, वॉशिंग मशीन हुआ, उस प्रकार के टॉप आपको वहाँ पर लगे होते हैं, जिसको आप जो बोर्ड होता है आपका उसमें जो सॉकेट होती है उसमें कनेक्ट करते हैं और अपना उपकरण चलाते हैं। तो आपने नोटिस किया होगा कि उस टॉप में ये जो दो पिन होती हैं ये सेम साइज़ की रहती हैं, पतली होती हैं और छोटी होती हैं। लेकिन ये जो पिन है ये आप देख रहे हैं earthing pin है, और ये क्या है, ये थोड़ी मोटी भी है और उससे लंबी भी है। तो आखिर इसको ऐसा क्यों डिज़ाइन किया गया है? आपको एक चीज़ पता होगी कि जब भी हम कोई भी चीज़ को डिज़ाइन करते हैं तो उसका कोई ना कोई रीज़न होता है, कारण होता है, जिसके लिए हम उसको इस प्रकार से बनाते हैं। तो इसका भी कोई मेन कारण है जिसके लिए इसको इस प्रकार से डिज़ाइन किया गया है। तो कई दोस्तों को इसके बारे में पता होगा, अगर जिन दोस्तों को पता नहीं है तो आपको इस वीडियो में उसकी जानकारी मिल जाएगी कि इसको ऐसे क्यों बनाया गया है। तो मान लीजिए आपके घर पर एक कूलर है और वो कूलर आपने चालू कर रखा है। तो चालू करने के बाद अगर जो आपका कूलर है उसमें जो फेस वायर होता है, अगर फेस वायर गलती से जो कूलर की बॉडी है उसमें टच हो जाएगा तो क्या होगा कि जो करंट है वो पूरे कूलर की बॉडी में फ्लो होने लगेगा, क्योंकि जो कूलर होता है वो मेटेलिक बॉडी होती है उसकी, और जिससे वो कंडक्टर का काम करता है, तो पूरी बॉडी में आपको करंट फ्लो होने लगेगा। तो इसलिए हम उसको अर्थ करके रखते हैं, वहाँ पर ग्राउंड करके रखते हैं। तो क्या होता है, जो टॉप का मोटा वाला पिन होती है उससे एक वायर जाता है और वो कनेक्ट हो जाता है कूलर की बॉडी में। तो जैसे ही कूलर की बॉडी में कोई भी लीकेज करंट होगा तो वो उस वायर के द्वारा जो मोटी पिन है उसके द्वारा सॉकेट में हम क्या करते हैं, अर्थिंग करके रखते हैं उस मोटी पिन में, तो वो क्या होगा, वहाँ पर डायरेक्ट अर्थ हो जाएगा। और अगर हम उसको कूलर को टच भी करेंगे, लीकेज करंट वहाँ पर आ रहा है, तो हमें करंट नहीं लगेगा, वो डायरेक्ट ग्राउंड हो जाएगा। तो क्या होता है कि जो पिन होती है उसको हम लंबा इसलिए रखते हैं ताकि जब भी हम कूलर का जो टॉप है वो सॉकेट में लगाते हैं तो सबसे पहले हमारा जो अर्थिंग है वो कनेक्ट हो जाए, हमारा जो फेस वायर है वो बाद में कनेक्ट हो और जो हमारी अर्थिंग है वो पहले कनेक्ट हो जाए, ताकि उस टाइम पर अगर जो हमारी पिन है वो छोटी होती है, अगर जो earthing pin है अगर इससे छोटी होती तो हमारा जो फेस है वो पहले कनेक्ट हो जाता, जिससे जो बॉडी में कुछ टाइम के लिए करंट वहाँ पर रहता। तो उस टाइम पर अगर हम उसको टच करते तो वहाँ पर भी हमें करंट लग जाता। तो इसलिए क्या होता है कि ऐसे बनाया जाता है उसको कि सबसे पहले जो अर्थिंग की वो पिन है वो कनेक्ट हो जाए, जिससे कि बाद में हमारा जो फेस वायर है वो कनेक्ट हो। तो अगर हम उसको टच भी करके रखेंगे तो वहाँ पर करंट नहीं लगेगा।
तो लंबा रखने का ये कारण हो गया। अब दूसरा कारण है इसको मोटा क्यों रखा जाता है। तो इसको मोटा इसलिए रखा जाता है ताकि जो हमारा लीकेज करंट है, तो अगर हम मोटा रखेंगे उसको तो उसमें रेजिस्टेंस कम होगा। आपको पता होगा कि कोई भी वायर होता है, कंडक्टर होता है, वो जितना मोटा होगा उसका रेजिस्टेंस उतना कम होता है और जितना पतला होता है उसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है। तो क्या होता है, उसको इतना मोटा इसलिए बनाया जाता है कि जो करंट है उसमें आसानी से फ्लो हो जाए। जो हमारी फेस से करंट जा रही है तो उससे हम उसको छोटा नहीं रख सकते, उससे बड़ा रखते हैं जिससे कि वो रेजिस्टेंस है उसका कम रहे और जो भी हमारा लीकेज करंट है वो आसानी से हमारा ग्राउंड हो जाए। और एक कारण और इसका मान सकते हैं कि जैसे मोटा रखा है तो उसको हम जो फेस वायर है, जैसे हमारा फेस वायर हुआ, उस पिन को हम फेस वायर में कनेक्ट ना कर दें। जो फेस वाली जो नो पिन होती है उस जगह हम उसको कनेक्ट ना कर दें। अगर हम उस जगह कनेक्ट कर देते तो क्या होता है, बॉडी में पूरे में फेस वायर ही रहता, फेस कनेक्ट हो जाता, जिससे हम उसको टच करते तो करंट लग जाएगा। तो इसीलिए कि गलती से आप उसको फेस में भी कनेक्ट ना कर दें, इसीलिए भी मोटा रखा जाता है। तो हमने आपको तीन कारण बताए हैं। एक पहला लंबा किस लिए रखा जाता है, जिससे कि जो सॉकेट में है सबसे पहले हमारी earthing pin कनेक्ट हो, जिससे वहाँ पर हमें करंट से शॉक ना लगे। और दूसरा मोटा इसलिए रखा जाता है कि जो उसका रेजिस्टेंस कम रहे, जो भी हमारा लीकेज करंट है वो आसानी से उसमें फ्लो हो जाए, हमें करंट ना लगे। और तीसरा इसलिए मोटा रखने का तीसरा कारण ये है कि उसमें जो हमारा मोटी पिन है उसको हम जो फेस वाली पिन है वहाँ पर कनेक्ट ना कर सकें, वहाँ पर कनेक्ट ना हो सके। तो इसके तीन मेन कारण थे जिसके कारण ये जो पिन मोटी पिन है उसको बनाया जाता है।